नमस्कार, आप देख रहे हैं Gardening Aesthetics, मैं हूं Anita Dinesh. Gardeningaesthetics में आज बात करने वाले हैं ZZ plant के बारे में, क्योंकि बहुत सारे सब्सक्राइबर फ्रेंड्स काफी दिनों से पूछ रहे थे कि ZZ plant बहुत ज्यादा नहीं चलता है, बहुत जल्दी खराब हो जाता है, पत्तियां पीली होती हैं, स्टेम गिरने लगती हैं और रूट रॉट होने लगती है। वैसे तो मैंने ZZ plant पे बहुत सारे इंफॉर्मेटिव वीडियोस बनाए हुए हैं, ZZ plant पर का कैसे प्रोपगेशन करें इस पर मेरा एक बहुत अच्छा वीडियो है, और ZZ plant से रिलेटेड, उसकी केयरिंग से रिलेटेड मेरे तमाम वीडियोस के लिंक आपको वीडियो के एंड में भी मिलेंगे, डिस्क्रिप्शन में भी उनके लिंक्स मिलेंगे, आप जाके उनको देख सकते हैं। प्रोपगेशन पर मेरा जो वीडियो है उसको देखिएगा जरूर, आसान इजी तरीका बताया हुआ है ZZ plant के प्रोपगेशन का। आज के वीडियो में बात करेंगे ZZ plant में आने वाली मेन जो समस्याएं हैं और उनका हल कैसे करना है और मानसून के सीजन के दौरान आपको अपने ZZ plant की केयर कैसे करनी है। तो चलिए देर नहीं करते हैं, जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं।
सबसे पहली बात तो जब आप ZZ plant इस तरह से नर्सरी से खरीद करके लाते हैं तो आप ये चेक कर लीजिए, क्योंकि ज़्यादातर केसेस में अगर इतना बड़ा पॉट है तो उसमें पूरी तरह से खूब बढ़िया भरा हुआ ZZ plant होता है। तो आप पहले तो सॉइल को चेक करिए कि कहीं नंबर वन उसमें कोकोपीट ही तो सिर्फ नहीं पड़ी है, और नंबर टू कहीं उसमें बहुत ज़्यादा हार्ड और बहुत ज़्यादा स्टिकी सॉइल तो नहीं है, यानी कि एरेशन का उसमें अभाव होगा और कोकोपीट पड़े होने पर उसमें बहुत ज़्यादा मॉइस्चर मिट्टी रिटेन करने वाली होगी, और दोनों चीज़ें प्रॉब्लमेटिक हैं ZZ plant के लिए। तो ये दोनों चीज़ें जब आप चेक कर लेंगे तो फिर आपको ये करना होगा कि आपको या तो उसी पॉट में आधी मिट्टी निकाल करके नई सॉइल भर दीजिए और आधी में अपनी बनाई हुई बढ़िया वेल ड्रेनिंग सॉइल भर दीजिए जो कॉम्पोस्ट रिच हो, यानी कि कोई अच्छा ऑर्गेनिक कॉम्पोस्ट जो वर्मी कम्पोस्ट हो सकता है, एज्ड काउडंग हो सकता है, लीफ मोल्ड हो सकता है, इवन आपका होम कॉम्पोस्ट भी हो सकता है। और मिट्टी और सैंड, सैंड नहीं हो तो पर्लाइट, इन दोनों की बैलेंस क्वांटिटी डाल करके उस मिट्टी को आधी ठीक कर लीजिए फिलहाल, यानी कि ऊपर की मिट्टी सही हो जाए, थोड़ी पोरस हो जाए, उसमें वेंटिलेशन हो जाए, तो आपका प्लांट खराब नहीं होगा।
और अगर आपका प्लांट पुराना है या आप कॉन्फिडेंट हैं कि आप प्लांट को रिपोर्टिंग के बाद हैंडल कर लेंगे और उसे स्ट्रेस में नहीं जाने देंगे, तो फिर आप पूरी तरह से इस मिट्टी को बदल करके भी अपने प्लांट को रिपोर्ट कर सकते हैं नए सॉइल मिक्स में, क्योंकि इस सीजन में प्लांट के खराब होने के चांसेस काफी कम होते हैं। बस उसे जरूरत से ज्यादा रेन वाटर से बचाना पड़ेगा।
ZZ plant को जब आप रूट से निकाल के देखते हैं तो आप देखते होंगे इसमें नीचे नोड्यूल्स बने होते हैं, यानी कि आलू के जैसी, पोटैटो के जैसी छोटी-छोटी फॉर्मेशंस होती हैं। ये ZZ plant का खाना पानी स्टोर करके रखने का काम करती हैं। ऐसे में जब किसी भी प्लांट में इस तरह के नोड्यूल्स हों तो समझ लीजिए कि उस प्लांट ने अपनी रिक्वायरमेंट का खाना पानी स्टोर करके रखा होता है, ताकि लंबे समय तक अगर उसको ये चीज़ें प्रोवाइड ना हो तो वो उनको अपने पास से ही कंज्यूम कर सके। उसका स्टोर रूम है ये, ठीक है। तो अगर ऐसी फॉर्मेशन वाले प्लांट है तो इनको बहुत ज़्यादा जल्दी-जल्दी पानी डालने की ज़रूरत नहीं होती है। इनको आप जब डेढ़ दो इंच ढाई इंच तक की मिट्टी सूखे तब आप इनको पानी डालिए। और अगर आप ZZ plant को हेल्दी रखना चाहते हैं तो आपको उसमें बहुत पानी नहीं डालना है, क्योंकि ये एक ट्रॉपिकल प्लांट तो है, इसको वातावरण की ह्यूमिडिटी पसंद है पर ओवर वाटरिंग बिल्कुल भी पसंद नहीं है। ऐसे में क्या होगा, इसकी स्टेम गलने लगेगी, पत्तियां पीली पड़ के खराब होने लगेंगी, स्टेम टूट टूट के गिरेंगी और धीरे-धीरे आपका प्लांट जो है, जो आप नर्सरी से थिक और बुशी लाए थे, वो एकदम स्पार्स हो जाएगा। तो इसलिए आपको ये ध्यान रखना है कि आपको इसमें पानी तो अपने यहाँ के वेदर के हिसाब से डालना है। जैसे गर्मियों के दिनों में भी सप्ताह में एक बार थोरो वाटरिंग वर्क करेगी। पर हाँ, ये ध्यान रखना है कि अगर गर्मियाँ पड़ रही हैं या बहुत सर्दियाँ पड़ रही हैं तो तीन चार दिन पे मिस्टिंग पत्तियों पे कर दें, क्योंकि पत्तियों पे मिस्टिंग करने से ये प्लांट ज़्यादा हेल्दी रहेगा बनस्पत की जल्दी जल्दी आप इसकी मिट्टी में पानी डालें तो। तो ये ध्यान रखिए कि मिट्टी में पानी तो एक बार डालिए, पूरी तरह से सैचुरेट करके डाल दीजिए, फिर वेट कीजिए उसको कम से कम आधा सूख जाने का। जब वो आधा सूख जाए तो फिर दोबारा पानी डालिए, मगर उसके बीच में, क्योंकि हमारे यहाँ जो हम लोग नॉर्थ इंडिया में रहते हैं, हमारे यहाँ वातावरण बारिश के दिनों में ह्यूमिडिटी का लेवल अच्छा होता है, पर अक्सर गर्मियों में और सर्दियों में ह्यूमिडिटी जो होती है वो कई बार कम हो जाती है। ऐसे में प्लांट जो है असहज हो जाता है। तो अगर आप मिस्टिंग या पानी स्प्रे करेंगे दो तीन दिनों में एक बार, तो ये प्लांट ज़्यादा हैप्पी महसूस करेगा। क्योंकि मैंने देखा है कि मई जून के महीने में बहुत ज़्यादा मरते हैं ZZ plant, और इसके बाद कब मरते हैं, जनवरी में मरते हैं ZZ plant के प्लांट बहुत ज़्यादा। सर्दियों में तो अगर आप इसको एक महीना भी पानी नहीं देंगे तो इसको पानी की ज़रूरत महसूस नहीं होगी। पर हमेशा एक चीज़ और आपको ध्यान रखना है कि ZZ plant को कम से कम साल में एक बार तो बढ़िया कंपोस्ट या मैन्योर और उसमें थोड़ा सा केमिकल फर्टिलाइज़र मिला के दें। केमिकल फर्टिलाइज़र में बैलेंस क्वांटिटी का एनपीके, थोड़ा सा माइक्रोन्यूट्रिएंट आप ऐड कर सकते हैं और इसको आप किसी अच्छे ऑर्गेनिक कंपोस्ट में मिलाइए और फिर अपने प्लांट के टॉप पर खूब अच्छे से डाल दीजिए और आप देखिए कि आपके प्लांट में नई ग्रोथ भी होगी, आपका प्लांट थिक और बुशी भी होता रहेगा, उसकी पत्तियां शाइनी भी बनी रहेंगी। यूं तो ZZ plant इतना ज़्यादा इजी है कि मेरी एक फ्रेंड है, उन्होंने अपने घर के अंदर पाँच छः सालों से एक ZZ plant रखा हुआ है और हर बार जब मैं उनके यहाँ जाती हूँ तो वो थोड़ा और बड़ा हो चुका होता है, उसकी पत्तियाँ बहुत ही शाइनी और लेदरी हैं और बहुत अच्छी हैं। तीन तीन महीने तक तो मैंने भी रेगुलरली अंदर रखे हुए हैं। और एक बात पक्की है, ये बहुत लंबे समय तक लोएस्ट पॉसिबल लाइट में बहुत अच्छे से चलने वाला प्लांट है। पर आपको एक चीज़ ध्यान रखनी पड़ेगी, बहुत ज़्यादा डार्क लीफ यानी कि काली पत्तियों वाला ZZ plant और वेरीगेटेड पत्तियों वाले जो ZZ plant होते हैं, इनको डार्क ग्रीन कलर की पत्तियों वाले ZZ plant के मुकाबले थोड़ी ज़्यादा लाइट की ज़रूरत होती है। इसलिए इनको अगर आप लंबे समय तक अंदर रखेंगे तो वेरीगेटेड पत्तियां ब्राउन और पीली होकर ख़राब होने लगेंगी, काली पत्तियों का रंग हरा होने लगेगा, उसमें नए स्टेम जो निकलेंगे वो हरे निकलने लगेंगे। इसलिए इनको थोड़ी रिलेटिवली ज़्यादा सनलाइट में रखें, यानी कि आप इनको नॉर्थ के ओपन एरिया में रख सकते हैं, आप इनको ईस्ट के ओपन एरिया में रख सकते हैं, जहां ये काफ़ी अच्छे से चल। आखिर में सबसे इंटरेस्टिंग बात, अगर आपको ये डर लग रहा है कि आपके ZZ plant की रूट रॉट हो रही है, ख़राब हो रहा है, तो जो उसका सही पोर्शन है उसको काट के निकाल करके आप प्रोपगेट करते रह सकते हैं। और ये बहुत ही आसानी से प्रोपगेट होने वाला प्लांट है और मानसून में तो इनकी जो प्रोपगेशन की दर है वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। देखिए ये दोनों तरीके से मैंने इनकी एक एक स्टेम प्रोपगेट की हुई है और ये सॉइल में प्रोपगेट की है, बहुत अच्छे से रूट निकल चुकी है, मजबूत जड़ पकड़ चुकी है। और ये मैंने पानी में प्रोपगेट किया था और देखिए आप इसमें इसमें तो नोड्यूल्स भी बन गए हैं। और इसी तरह से आप मल्टीपल स्टेम्स को पानी में, लेका बॉल्स में या मिट्टी में लगातार प्रोपगेट करके नए-नए प्लांट इनके ग्रो करते रह सकते हैं। बस आपको सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ बारिश के दिनों में ये ध्यान रखना है कि जब लगातार चार पाँच दिन छः दिन बारिश हो रही हो, बहुत तेज बारिश हो रही हो, तो आपको इनको एक सर्टेन लिमिट के बाद बरसात के पानी से भी बचाना होगा, क्योंकि बारिश का पानी इनकी ग्रोथ बढ़ाता है, इनके लिए फ़ायदेमंद होता है। पर इसके साथ ही लगातार हो रही बारिश, इनके पॉट में जब पानी रुकने लगेगा, रूट रॉट होने का डर होगा, प्लांट के नोड्यूल्स गलने लगेंगे, रूट्स और स्टेम गलने लगेंगी और आपका प्लांट खराब हो जाएगा। क्योंकि ये एक ह्यूमिडिटी लविंग प्लांट तो है और बारिश के दिनों में इसको वातावरण में जो नमी का लेवल बहुत बढ़ जाता है तो वो तो पसंद आता है, पर अगर पानी बहुत ज़्यादा पॉट में रहने लगे तो मिट्टी सौगी हो जाएगी और उसकी वजह से इसके स्टेम और रूट्स रॉट होने लगे। हाँ, अगर तीन चार पाँच दिनों बाद बारिश होती है तो उसमें आप इनको रख सकते हैं, वो बारिश का पानी इनको बेनिफिट करेगा, इनकी ग्रोथ अच्छी होगी, इनकी पत्तियों की क्वालिटी अच्छी होगी। और इनफैक्ट बारिश के दिनों में इस प्लांट में मैक्सिमम ग्रोथ होती है, क्योंकि जो इनकी डिज़ायर्ड ह्यूमिडिटी होती है वो इनको मिल जाती है। और क्योंकि ये अपने नेचुरल हैबिटेट में इसी तरह की क्लाइमेट के आदी होते हैं, चाहे आप इन बातों को अगर ध्यान रखेंगे तो आपके ZZ plant अच्छे बने रहेंगे, हेल्दी बने रहेंगे और आपके पास ग्रो होंगे। और इनको फॉलो करके देखिए और आप देखिए आपका प्लांट बिल्कुल भी नहीं मरेगा।
ये मेरा विश्वास है।
अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरी गुजारिश है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन जरूर पुश कर दीजिएगा ताकि गार्डनिंग से जुड़े हुए मैं जो भी अपडेट करती हूँ वो आप तक पहुंचे। वीडियोस पसंद आने पर उनके लिंक को अपने गार्डनिंग लविंग फ्रेंड्स के संग शेयर करें और लाइक का बटन दबाना और कमेंट करना वीडियो पे बिल्कुल मत भूला करें, क्योंकि जब आप ऐसा करते हैं तो हमारे वीडियोस ज़्यादा स्प्रेड होते हैं, ज़्यादा लोगों तक पहुंचते हैं। Thank you very much.